क्या हुआ सीमा, तुम परेशान लग रही हो?
मैं फ्यूचर के बारे में सोच रही हूँ। क्या मेरी हेल्थ और जॉब दोनों मैनेज कर पाऊँगी? पता नहीं ऑफिस से मैटरनिटी लीव मिलेगी या नहीं।
अरे क्यों नहीं, मैटरनिटी लीव लेना तो तुम्हारा कानूनन अधिकार है। चलो मैटरनिटी लीव पॉलिसी के बारे में एचआर को पूछते हैं।
गुड मॉर्निंग मैडम, क्या आप मुझे मैटरनिटी लीव के बारे में बता सकती हैं?
Yes of course why not हमारे ऑफिस की leave policy Maternity Benefit Act 2017 को भी ध्यान में रखते हुए बनाई गई है। आप पिछले 12 महीनों में इस ऑफिस में 80 दिन तक काम कर चुकी हो, इसलिए इस बेनिफिट के लिए आप एलिजिबल हो। चलिए मैं आपको मैटरनिटी लीव पॉलिसी के बारे में डिटेल में जानकारी देती हूँ। मैटरनिटी लीव पर जाने से पहले एचआर को नोटिस देना और एक नॉमिनी अपॉइंट करना जरूरी है। इस एक्ट के तहत पहले दो प्रेगनेंसी के लिए 26 वीक्स और तीसरे प्रेगनेंसी के लिए 12 वीक्स की पेड मैटरनिटी लीव लेने का प्रावधान बनाया गया है। 26 वीक्स में से 8 वीक्स की लीव डिलीवरी से पहले और 18 वीक्स की लीव डिलीवरी के बाद मिलेगी। अगर किसी भी वजह से मिसकैरेज हो जाता है तो इस एक्ट के तहत 6 वीक्स तक के पेड लीव का प्रावधान बनाया गया है। नाइन मंथ्स के दौरान अगर चाइल्ड बर्थ और मिसकैरेज के अलावा महिला का स्वास्थ्य अन्य किसी भी मेडिकल कॉम्प्लिकेशंस की वजह से खराब हो जाता है तो वो एक महीने की पेड लीव मांग सकती है। अगर कोई महिला तीन महीने से कम उम्र के बच्चे को गोद लेती है तो उसे 12 वीक्स तक की पेड मैटरनिटी लीव लेने का हक है और ये 12 वीक्स का वक्त उस दिन से गिना जाएगा जिस दिन से बच्चा माँ को सौंपा जाता है। सरोगेसी के प्रोसेस में अगर कमीशनिंग मदर नवजात शिशु को अपनाती है तो वो भी 12 वीक्स तक की पेड मैटरनिटी लीव ले सकती है। इस एक्ट के अनुसार अगर पॉसिबल हो तो एक वर्किंग वुमेन 26 वीक्स के मैटरनिटी लीव के बाद भी वर्क फ्रॉम होम की मांग कर सकती है। ये तो हुई लीव्स की बात। अब मैं आपको एम्प्लॉयर्स की ड्यूटीज के बारे में बताती हूँ। जिस ऑफिस में 50 या उससे ज्यादा एम्प्लॉयज काम करते हो, उस ऑफिस के मालिक को शिशु गृह यानी डे केयर फैसिलिटी की व्यवस्था करनी होगी, जिससे कि एक वर्किंग वुमेन अपने बच्चे को ऑफिस ले जाकर उसकी देखभाल भी कर सके। ऐसे टाइम पर उन्हें दिन में चार नर्सिंग ब्रेक्स लेना अलाउड है। एक एम्प्लॉयर मैटरनिटी लीव के दौरान किसी भी महिला को नौकरी से नहीं निकाल सकता। ये एक्ट उन सभी ऑफिस में लागू होता है जहां 10 या ज्यादा एम्प्लॉयज हो। अगर कोई एम्प्लॉयर मैटरनिटी बेनिफिट्स एक्ट के तहत दिए गए नियमों का पालन नहीं करता तो उसे 2000 से 5000 रुपए तक का जुर्माना और एक साल तक की जेल की सजा भी हो सकती है। हर एम्प्लॉयर का फर्ज है कि वो इस एक्ट के तहत दिए गए बेनिफिट्स के बारे में फीमेल एम्प्लॉयज को लेटर या ईमेल के द्वारा अपॉइंटमेंट के समय ही जानकारी दे। हमारी कंपनी आपकी जरूरतों को अच्छे से समझती है, इसलिए हमारी कंपनी इस एक्ट के सारे रूल्स और बायलॉज को फॉलो करती है। आप बिल्कुल भी चिंता ना करें और अपनी सेहत का अच्छे से ख्याल रखें।